तो आज का टॉबिक रहेगा हमारा हम जी एश्टी के अंदर प्रैक्टिकली कैसे नमबर अप्लाई करते हैं जी एश्टी नमबर ठीक है तो देखो अनुच विसके लिए क्लाइंट मिले आपको चाहे वह कंपणी हो प्रोप्रेटर्शिप हो पार्टनर्शिप हम हो कैसे उसक पहले आपको मैंने एक थेवरी समझाए थी ठीक है कि लाइक जी एश्टी में किसको अप्लाई करना होता है ठीक है कहाने जीस्टी में क्या आपकी कमपडी को नेड़ भी है अप्लाई करने की यह नीड नहीं है सपोस्को अगर आप नॉन टेक्सेवल आइटेम में डिल कर हो ठीक है यह आपको मैंने शीट दिखाई थी इसकी मैंने वीडियो पहले है बना रखी आपके सामने तुसमें लिखाव है साब साब अगर आप टैक्सेवल सप्लाई करते हो एक्सेवल सप्लाई कितना इन फ्रांशल यह में अगर आपका टॉन ओवर 20 लाग क्रॉस करता है तो ही आपको जेशन अप्लाई करना है एस पर दा सक्षण 22 यानि सक्षण 20 की अप्लाई की नीड कप पड़ेगी जब आपका अग्रिगेट टॉन ओवर 20 लाग्स उपर हो जाएगा ठीक है ठीक है उसमें सप्लाई में क्या कवर होगा सप्लाई में सर्वोट्स भी है सर्व करेंगे तो इसमें क्या करेंगे मुझत टोटल करेंगे कि इसका वल् टटेक्स अप्लाई करेंगे इसके बाद किया सारिक्जेंट सफ्लाई एड़ करेंगे फिर हम सारे एक्सपोर्ट एड़ करेंगे इसके अंदर और फिर जितने भी आपकी इंट्रस्टेट सप्लाई है वो हम एड़ करेंगे यहाप लिखा हुआ है एविंग सेम पैन नमबर एंड टू भी कॉंप्यूटेर ओल इंडिया बेसिस मतलब एक इंडिया म प्रांच मेरी सबस्कुलोच एनगे अंदर है अब तीनों ब्रांच एक ही पैन नंबर पर याप करेंगे दिल्ली का हम एक्सपोर्ट एड़ करेंगे अगरब करते हो तो फिर जीतने इंट्रशेट सप्लाई है वो इसको एड़ करोगे ठीक है जितने फिकर निकल आगी हो य सब्सक्राइब करते हो तो वो भी आड कर देंगे तो जो भी आप डिल करते हो उन सब सब्सक्राइब करेंगे सब्सक्राइब करेंगे क्योंकि यह सभी एक नमर पे हैं एक पैन पे तो इंडिया में जितने प्रांच होंगे आपके सिंगल पैन पे सब्सक्राइब प्रांच को नहीं है जी एश्टी में अप्लाई करने की अच्छा मैंना इस चीज और भी इसके अंदर कि सब्सक्राइब करो यहां पे गॉवर्मेंट ने बोल रखाया क्या सक्ष्ण में कि दखो अगर अगर आप इन स्टेट से सब्सक्राइब कर रहे हों यहां बच्चे सब्सक्राइब बहुत कंट्रिज होते हैं कि बताओ कि सप्लाई क्या होता है अब इस ते सप्लाई बलाइब टो यहां पेड चीज है अगर इन स्टेट से यह जिसको आप जिसको आप इस पेडियों ने special category states बोला है अगर आप इने states से supply कर रहे हो तो limit क्या है आप लिए 10 lakh की बट मैं आप एक चीब बताना चाहूँगा आपको कि JK आप इस लिश्में से बाहर हो चुका है ठीक है यानि JK आप इस special category states में नहीं आता इसके लिमिट अगेन क्या है यानि आपके लिए अग्रिट अबर दस लाग के अप्लाइ करना होगा बाकी अगर आप इसके लाबा किसी और अधर स्टेट में हो या फिर किसी अधर यूनिन ट्रेटरी में हो तो आपके लिमिट कितने होगी 20 लाग की ठीक है ओके तो सपोस करो मैं आपके कहता हूं आपसे क जर्मानलो आपकी एक जो कंपनी है वह देली के अंदर है ठीक है अपने इसका अग्रिक्ट नुपर निकाला जो की हो गया अपका लेट से 3 0.0.001 एक आपकी उपी के अंदर है इसका लेट से 2 0.001 आपका एक और प्रांच है वह मालनलो आपका अगें चन्नेहीं में है ठी है आपने सब का फॉर्मॉला लेकर कर लिया होगा कि किसकी कितने सप्लाई हो रही है आपने सप्लाई लिखी और सब को एड कर दिया कितना हो गया बारा लाग ओके तो सर्फ हमारा बारा लग तो हो गया क्या ये बीस लाग से उपर जा रहा है नहीं तो किसी को अप्लाई करना है नहीं करना अप्लाई तो नहीं करना बट क्या हो गए है यहां पर इसके लिए क्या रूल है इसके लिए दस लाग तो आप अगर अगर असाम से दिलिंग कर रहे हो तो देखो आप है अब चक करते हैं दिल्ली के लिमीट किया टिवाल में अप्लाइ करने के लिए बट आपका टो नहीं करने के लिए इसको भी अप्लाइए करना तो आपके असाम वाली यूनिट को जी एश्टी नमर अप्लाइए करना ठीक है बागियों को नहीं करना ठीक है अगर यह सारे सेम नमर पे भी है तो भी खाली असाम को भी करना होगा he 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 said अगर हमारा जैसाम की लिमिट्ट हो गया तो सब को अप्लाई करना होगा ठीक है तो यह अपर यह बहुत कि इस तरह किसे करोगे ठीक है ओके पर सपोच करो यह अगर यह लिमिट्ट है यहां पे इसकी 15 पंद्र नाफ होती चल नहीं की तो कितना हो चाहिए मैस ठीक है तो तो 22 लाग वहा था फिर तो चेकी कुछ नहीं करना सिधा अप्लाई करना पड़ेगा क्योंकि 20 लाग क्रोश कर चुको है यह से 20 लाग क्रोश कर गए फिर तो सब को अप्लाई करना है ठीक है अगर आप 20 लाग से आपका टरनवर कम हो रहा है तो आप एक बार चेक कर लो कि उस अगर सबस्क्राइब करो आप थाली नॉन टैक्सेवल आइटेम में डिल करते हो यानि आइटम बोलो या सर्विस बोलो अगर आप ऐसे वोड करते हो या फिर आप यह वार्ट क्लियर होग आपको ठीक है यह जिएशेए अप्लाई करने की लिए बार टीक हो आईगी 20 लाग यह दस लाग करता है उसके एक्वर्मेंट क्या बोलती है जिन जिन को हम यहां पर लिखके दे रहे हैं उनको अप्लाई करना GST में कंपल्सरी है ठीक है तो 20 का हमने पढ़ लिया अगर आप कोई इंट्रहएट सप्लाई करते हो कोई इंट्र शेट्स अप्लाई करते हो मतलब क्या इंट्र शेट का अधर भाहर आप दिल्ली में ऑ और आप नहीं बाहर करते हो आपको in प्रस्टेट्स अप्रवय करना है और आपके लिमीड डिल्ली की कितनी है दो लाग रुपे सब्सक्रिण होगा है तो अगर आपको इंट्रस्ट्ट सब्लाइब करना ठीक है Irrespective of Turnover टूमतलब किया यहां पर सक्षिन 24 यह बोलता है कि अगर किसी शप्लाइयर को सप्लाइयर मतलब Manufacturer, ट्रेडर और Service Provider ठीक है सवीस प्राइडर अगर आपको कि अगर आप Manufacturer हो या Service Provider हो या फिर ट्रेडर और आपको क्या करना है इंट्रेट सप्लाई करना होगा तो आपको अपना लिमिट नहीं देखना सीधा अप्लाई करना होगा यानि गौर्मेंट ने बोल रखा है कि इंट्रेट काम करने के लिए यह mandatory है जेश्टी निमबर लेना आप टूशेट में काम तभी कर सकते हो जो आपको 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 इंट्रेट सप्लाई करना है तो यहां पे डिलर यह नहीं को सकता यानि कार्टी यह नहीं को सकती कि सब्सक्राइब तो बहुत कम है तो यहां पर देखना भी आपने किसी को भी यह करना है काम करना इंट्रेट तो अप्लाई करना कंपल चरिए ओके नमबर टू फिर गवर्मेंट ने एक नोटिफिक्शन निकाली किसके रिगार्डिंग सर्विस प्रवाडर करिए और क्या है वो दिया छुला हमें काम करते है इनको थोला जट रिलीव टिकर सरलीव еня सर्विस प्रूडर आपको सर्विस प्रवाडर घ mapped volto के दो आपको मैं यह पूइंट फिर्से क्लिए करता हिए मैं अगर अगे सर्विस प्रवाडर हो डिलर ओर डिलर हो डिलर्व भी सक लिय इंटर्सेट काम करने पे अपलाई करना कम्बल से आप तभी काम कर पाओगे अप्रष्ट जब आप वास येशिरी नंबर होगा आपको प्रफण हो दिया कि कि अगर आप सर्विस ब्रफडर हो आपको को हम बोलते हैं कि आप इंटर्शेट काम कर सकते हो बिना जिस्ट नंबर लिए भी ठीक है कब तक 20 लग तक बाद तो इंको उपलाई करना पड़ता है ठीक है तो यह बिसके लिए आपकी क्या है कुछ रूल्स है सक्षण वाइस के अक्वाडिंग और सक्षण 24 के अक्वाडि अपके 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 अपर तो भी आप लेनी कर सकते हैं कर सक्षण 25 में लिमिट है सक्षण 25 के तीन में क्या बोलता है वोलंट्री रजिस्ट्रेशन वॉलंट्री रजिस्ट्रेशन मतलब क्या आप अपनी मर्जी से भी अप्लाई कर सकते हो ठीक है बाइस में और 24 में बोलती है जी करना ही करना है यह हमारे कॉर्डिंग है बट आप चाहो तो आप 22 के कॉर्डिंग में नहीं हो जैसे गोर्में बता रखाए आप 24 के वाडिं चलने की तो हम कैसे फॉर्म बरेंगे वह समझते हैं तो सबसे पहले हम जाएंगे कहां पर मालो को क्लेंट बिला आपको वह होता है मुझे जिस्ट्रेशन पर अप्लाई कर तो पहले आप चेक कर लोगे इसको पर लाइबरेटी आते भी है कि नहीं आती तो फॉर्म ही नहीं कि डॉट जी एसटी डॉट जी ओवी डॉट है ठीक है कि साइट पर गया यह मिसके लिए हमारी कोट्स एंड सर्विसेस की टैक्स की साइट है अगर आप तो राइस्टर डिलर हो अगर आप राइस्टर डिलर हो तो आप लोगिन ट्रेक्ट लिए यहां से कर लोगे अपना आइडी पासवर्ट डालके लोगिन कर सकते हो ठीक है अगर पहली बार अप्लाई करना है तो इसके लिए हम कहां जाएंगे पहले सर्विसेस के अंदर लिखना को लिख लो तो से पहले साइट लिखू जी एस्टी.gov.a इस साइट पर जाना है आपको इस साइट के अंदर हम क्लिक करेंगे सर्विसेस पर गो तो रिजिस्ट्रेशन तो इसके अंदर ओप्शन देखेगा आपको निउ रिजिस्ट्रेशन का निउ रिजिस्ट्रेशन ठीक है इस पर क्लिक क्या हमने तो चलिक करने के बाद यहां पर क्या होता है हमारे साइट निउ औप्चिन सब्सक्राइब उसके बेस्पें पार्ट भी को फिलिए करते हैं ठीक है तो यहां पर गॉर्मेंट का कुछी बहुत ही बेसिक फॉर्म है अगरा सब्सक्राइब कुछ भी नियस फॉर्म के इंदर देखो यहां से किना इजी हो जाएगा आप यहां पर पूछ आपसे आया मां तक्सप्राइं खुझार इसनर आव गूंट्री प्रों ट्रॉच्टिशनर हो ट्रॉच्ष ट्रॉच्टर हो अक्टिर्थ हो नों डेशिएंस परसन उन्लाइन्स एकिन लिए व्यु क्लाइन ठीक है क्लाइं होगा वो भी होगा विसके लिए थिक्सक्राइब करूं और व्सक्राइब होगा प्लाइब करेंस के लिए फिर पूचहे कि यह आप इसके जब से आया है ना तो आप यहां बैटके इंडिया में किसी इस भी बंदे का ज़िए अप्लाई कर सकते हो जाव किसी भी स्टेट का हो या या यूनित एक्री का हो ठीक है तो यहां पर आपके नंगे आपके पास अब करना है अगा पैंट नमर कहीं का भी आपके पास याट से यूपी का क्लाइट आपका तो कोई इश्यू नहीं है ठीक ना आप किसी का इप्लाई का सत्ते हो चाहे हो इंडिया में कही का यूपर्शन हो इसके कंपणी हो ठीक है ओके नमबर टू अब डिस्टिक पुछेगा तो यह बिसिकली आपको जो एरिया है जैसे डैली में रोह आपको थोड़ी से यहां पे मैनत करने पड़ेगी सबस्कुरिया तो अपके लिए एरिया नोन होगा तो तो पता होगा ठीक है वैसे कई अपनी अपनी अपता होगा तो ग्लेंट जिस भी एरिया का है उस एरिया का प्रेले गुगल कर लेना की वो किस जोन में आता है इंग जनकुरी कहां पर आता है तो लेगे तो आपको यह पिक करना होगा ठीक है बिस वो एरिया कि जोन में आता है जहां पे ग्लैंट का प्लेस बिजनस है ठीक है ओके तो एक से हमारे केस्पे नौथ वैस्ट देली है यहां पिक कर लेंगे आप फिर पूचला है लीगल नेम बर आप तो फिर मचलने आप गाल ह चुषरे को ऍसकर लेंट करना होगा सबस्क्राँ कि अब करेंगे तो फन्ऐ।र हाएगा कमपनी का नाम आ जाएगा और कमपनी का पेंड नब नमब आएगा लगा तो यहां पर उसका नाम नाम नीए आएगा तो यहां पर आपको जो नाम चाहिए अनूस टेक्स-क्लासे चाहिए तो यहां पर क्या आएगा उसके नमर है विए आपके पास और न्हां और दो कि अपना इन केस अपरेचर मैं प्रीज़िक से प्रॉप्रेटर आपका प्रोप्रेटर का प्रॉप्रका नमट अप आजाएगा त्रेटनेम जो भी शेकिए अपको वह वह अभी पार्ट इभी में हैandale को फिल करेंगे अधिके नाम अचिन आएगा ओके प् एक आर्पी के आर्पी कि लाइन शिफ तो फो टू एच ओके फुटाप प्रोणिम्ट के अपने कर अमीज कुमार विजे इस को कि यह विश्क लिए आ गया है आपके आप वोच एका इमेल एडर्स बिसके लिए होता है गॉर्मन आपिना तीन उसी सक्रती है आपका पैन वेरिफाई करेगी आपके मेल आड़ी करती है गॉर्मन और आपका मॉवाल नमर वरिफाई करती है तो आपका पैन कर्ड कैसे वरिफाई होगा पैन कार और नाम बैसकरने चीए नंबर एक नमबर दो मेल पे आपके एक OTP आएगा वन टाइम पासपर्ट वह आपके लिए रहा हमारा हमने चेक कर लोगे लेटी का ठीक है तो यह भीकुत सही होना था ही कि यह OTP आएगा तो उस पे में डालना पड़ेगा ठीक है वरिफाई करना पड़ता है फिर यह क्याप्चा होता है डालते ना इसको 3200 0048 तो यह दोस्तों आपका रहा पार्ट-a बिसके लिए जो फार्म होता है उसके दूब आपर वी बोलते हैं थिक ऊच्छाए खाली अपनी जालना है कि आप टैक्सपेयर नुदली से हो जिस डेट से हो वह आपके जो प्रेस्पेश्ड जोन में आता है प्लस सबस्ति के रि चक करना जाए आए बदो नाइन शिक्स नाइन शिक्स वन ट्री डबल सेवा टीक है और एक इमेल पर आया होगा देखो अब यहां दोनों देना कंपल सरी है कि इस पर पाई नाइन शिक्स करें लिए पाई पर तो इस अब यहां पर प्रूसिट्र से प्लिक करो तो अंहें पार्टी प्रिक्वें के लिए पांगे पार्टी क्लिट हो जाएगा ठीक है आपको अपर आता है टेंप्ररी रेटेंस नंबर तो अपको अंतर्सकुट मिल जाएगा अगर कुछ अरह नहीं होगा तो हमारा याद चुक है टीक है यह मैसेज पड़ो एक बार क्या लिखा रहे है ऐसे अनिद्टेंशन नंबर 0718 जब्ण 061835 टी रहे कि श्यार हो किया है देखो यहाँ पे यह लिख रहा है यहाँ आप सक्षुफिल शुर्मिट्टांग्रेन तीक है अपड़ रिश्चिन प्रोचेस्ट यह आपका नमर आ गया ठीक है इसकी बाद भीष फॉर्म के ले लोग ओके लिंग करोगे बखेब लिक तीक है और गली अफीर प्रीक विसंप यहां प्रोसीट पर क्लिक करोगे ठिकाइग मैंने कहा थो प्राइले जो प्लै करते हैं पर पर यहां पर पर यहां आ गया होगा तो यहां पर यह अग्यां चिर लोगे जो कि दाल के क्रेक्ष रोगे तो इस पर आपका दुआ से भी आए गाए गाए वह फोन पर में पर नहीं भी आसकते दोनों पर आएगा वहां से कोई किसी भी एक कर दाता हुझा कि आगे तो सीच्ट टू टिक ट्रेंगे प्रोसीड पे आपके सामने पर वी का फॉर्म कर गया हुझा और इसके अदर फ्रेंड्स मैं आपको बताना चाहूंगा कि याप आपने एक्टिन प्रेंट करना है यहाँ इसके जाओ गया नहीं टिक है यहाँ पर एडिट पर क्लिक करोगे ठ आपका जो भी टैस्पेर है उसके लिए कुछ फॉंस और भी है लग लग वह अक्राइब की यहां से नौली सप्लाइं करना होता है यहां से प्लाइक करना होता है अब बड़ किसी केस में गौन में पैंन नंबर कंबल से निगा रखा तो उस केस में क्या होगा था इंडिया में आई विदिस करने के लिए करें तो इन जन्रोटर से बसने के लिए गुवर्मेंटर उनके पैन नमर ऑप्शनल कर रहा है उनके बास जो अधर डॉक्मेंट्स होंगे उनके बैस प्लाई कर सकते हैं रट हमारे आरेजी वन के अंदर तो पैन नमर कंबल सरी यह देना ठीक है इसलिए उनका फॉर्म गॉर् पे आप पे समय पूरा पार्ट कर के आगया है प्रफाल परसंट कंब्रेट आपकी जिशिश पार्ट वन और आड इजया से मैंने काता ना कि आपका नाम पार बढ़ रिखा रहा है बिजनस इटेल्स के अंदर है ठीक है तो यहां बढ़ा सकते हो तो प्रप्राइटर आपर क्या पूछ रहा है डिटेल्स आप यूर बिजनस यानि इस फाले फॉर्म पे दोस्तों जो भी चीज आएंगी किसके आगी बिजनस के बारे में आएगी यहाँ पर आप से नहीं पूछ ली प्लेस और सप्लाई क्या कर रहे हो क्या प्रोमोटर है क्या क्या प्रोमोटर ह यहां से अब पूछ रहा है constitution of business मतलब बिजनस है कैसे आपका ठीक है जैसे यहां पर जाएंगे इंदर देखो इसके इंदर क्या होगा foreign company है foreign limited है क्लाइंट जो भी है ठीक है इन में से अपने पिक कर सकते हो ठीक है इसके लिए पॉइंट डेश्टिक आगया हमारा अब यहां पर एक थोरी सी आपको मेहनत अगेन करने पड़ेगी यह फाइंड करने के लिए जिसमें आपका सर्कल वाड आएगा कमेशन रेट आएगा डिवीजन आएगा और रहेज आएगा तो इसके लिए आपको दोस्तों यहां पर क्लिक करना होता है रैफर दा लिंक पो एक रिख और दो लिख करने के बाद आपके समने ऑप्शन आ गया देख्वासे को यहां पूचन आ पूचरा हो गया तो जिसमे सबस्क्राइस को फिक कर सकते हो यहां कि यहा Haric सबस्क्राइब तो को करने के बाद मेरे सामने साने तीन ऑप्षन आगए इस डोर्त एल्ली सब्सक्राइब अटो टीचे जैन डैली व अगर आपको पता है तो किस जोन में आता है उसके वाड़िंग जो भी आपका एडिया होगा उस पर क्लिक करोगे आप क्लिक करने के बाद यहां पर दोस्तों देखो देहां से आपके सामने रेंज लिक आ गया रेंज 106 107 में नहीं पता कौन से रेंज हमारी कौन सी पार्टी प्रटीन के लिए होगा ठीक है किसको पिक करें तो आप सिप्लेश चक कर सकते हों आपके एरिया होगा जैसी बिसक लिए मेरा यहां पर अड्रस क्या है पिन कोड के तहा हमारा है तो इसके वोडिक क्या करेंगे तो चक करेंगे 106 में सेक्टर एट रूइन कहां पर आता है यासी यह किसके लिए 106 यह उनके लिए है जिनका सेक्टर 15 16 17 18 26 अंडे 89 पिन कोड वाले सम्तिंग तो 107 पे जाके देखो 107 में कोण आ रहा है प्रसांतिया सेक्टर 14 एंड सेक्टर 8 20 यहां पर आ गया तो इस तरीके से आप वेरिफाई का सकते हो सेक्टर 108 किसके लिए 108 आपका 5 6 7 8 7 9 13 नारपूर रजापूर सम्तिंग विजय बिहार वाले सेक्टर के लिए यह रेंज है इस तरीके से आप इसली फाइंड कर सकते हो कि आपके लिए कौन सा रेंज एप्रोप्रेट रहेगा आपके यह लिए क्यों ठीक है तो यहां पर थोड़ी से आपको आरें द्रास पर आते हैं कमिशन रेट में जहां पर दो क्या होगा हमारा डैली ऐस्ट हमने डैली ए क्किया था ठीक है उसका डिविज़ं क्या था हमने इतना रोहिनी जोभी एरिया होगा और फिर यहांपर का पिकिया था हमने 107 इसके लिए आपको इसकी екल्प नहीं पड़ ग होगा ठीक है अगर आप casual tax person नहीं हो तो उसको no करना है ठीगा याँ जधिल taxpayer casual tax person को नहीं pick करेगा जिक है अब आपको समझना होगा casual tax person किसे बोलते हैं और composition scheme कोण pick कर सकता है एकए आपको यह scheme pick करने है तो yes करना है और नहीं pick करने तो no करना है casual tax person चाहिए तो यह और नो अब करो दॉट्स होगे जो यह वाली डीओ देख रहे हैं डाउट्स में यह होगा किसे यह होता को ना क्या ट्रक्त परसन को प्लस कंपोजिशन सीम को प्लस की तो इसके लिए फ्रेंड्स बहुत सी बात है आपको मेरी वीडियो दिखने पड़ेगी ड इस में इसमें किसी को आची स्रविट बीट कि से रते को मैं क्या आटए हैं किसे बोलते है यह थो थो आ उसमें क्या किस्विगा होगा आपको कैस्वल एक्षाइब करना कंपल सरी है यह बाते कहा लिख हुए है स्ट्षिन 24 के लिखी हुई है जहां पर आपको अपना टर्नोवर नहीं देखना सीधा अपलाई करना होता है यहांनि अगर आपको कोई ट्रेट फेर में बिजन्स करना जाओ का दोा है जी अपर अपको प्लाहिड करना परता है क्योंको प्रति है जंस अब लागत Director के लिए उसकेस में आपको कहिताक शोंच स्कीं समॉल के लिए यहां पर कोश रहात होती है कि इसे इन को रिटने के लिए सब्सक्राइब करने परते हैं इनको बुक्स पर इस प्लाइब करना परता है यह सप्लाइब का एक टरनोबर का फिक्स परसेंट को पे करते हैं तो रिजन टूब टेन रजिस्टेशन मतलब क्या अब कारण को श्री अपलाई करने क्यों आए हो मारे पास ठीक है किस खारन से अपना किस कारण से अपना किस आपको व्यूंटरी अपलाई करना है सबोश करो टेक है तो जो भी कारण होगा अपलाई करने का उसको पिक कर लोगे अपर रिजन को फिर आएका डेट और में बिजनस यहीं सटाट कब वहा था तो जो भी डेट होगे पिक कर लोगे ठीक है अच्छा अब यहां पर आता है इंडिकेर्ट एग्जिस्टिंग टेक है जोभी आपके नंबर होगा लट से अपमानो इन शॉर्शिक रेषर्शन थे तो आप इसका नंबर देना आपको प्रांट टेक्स का नंबर जोभी होगा जो घो सर्विस्टिंग कर तो आपको जीएश्टि में एक्साइज करना सब्चुर्शन याण यानि आप यहा प्रवाना कंपल से लिए आपको प्रणोंवर भी लेखना भी इस लागता ठीक है बटा भी माईगरेशन को ऑप्षिन बंद हो गया ठीक है वो लाश्यर्ट थी हमारी 30 मार्स जो कि आप खतम हो चुकी है तो और हाप यह मैंनेटरी भी नहीं है तो इसको आप इसके पही कर सकत होगे तो यह सब फिल करने के बाद यह पहला पाट क्लियर होगे ठीक है तो यहां पूछेगा तो दिख जाएगा वरनापका ऑटमेटिक फॉम पार्ट तू में आ जाएगा पर मोटरन पार्टनर में अब यहां पर कुछता हो देखो डिटेल्स ओ प्रोप्रेटर्टर बिस प्रोप्रेटर का जो भी चीज़ बताऊगे है प्रोप्रेटर के बारे बताऊगे ठीक है अब नेम तो पहले खुदी आगे पैंकाट के अकोर्डिंग ठीक है अब यहां पर क्या आएगा फादर नेम बताने को रहा हूँ गंगा सार सार बीच में ठीक है ओके डेटर एक है ठीक है तस साथ नारतेनने सके नहीं अलतिक इसके अधिक है ठीक है जिए अपनी मेल अडी हो यह यहाप आप डाल सकते हो मैं विसके लिए आपको प्रैक्टिस के समझा रहा हूं तो यह आपकी कंपनी में किस पोस्ट पे है तो बाकी स्पोस्ट कुरो जैसे कंपनी आपके मालों प्राइवेट लिमिटेड है तो आपके तो Speech आपके मालों पार्ट्रों पार्ट्रों में कमट्वर्टन होते हैं समक्राटन में कम्पनी बंदें पार्टन होते हैं तो यहां पोस्ट बिसके लिए जब इनोugi की जीन gue बिलक्रोगे त्रॉप अपके जैना व कम बने पासपोर्ट नमबर एंदान पेली शॉष्ण को सब्सक्राइब करता हूं यहां प्रक्राइब क्या है इंडियन क्या हो यह इंडियन है यह कंपसरी भी निया ठीक है ठीक है टीक है टीक है तो जो भी आपको एड्रस देना वो फ्रॉप्रेटर का वह दो मैं इस फिल कर रहाँ जो भी प्रफट राइडर्स होगा आप याप फिल कर सकते हो उनका देगे तक अपने कंट्रीपी कर लो आज या अधिया टॉपके दिजाएगा आपको जोपर आओगे लिए इंडिया आगया इंडिया आगया इस्टेट्पी कर लोगना देली ठीक है ट एक दिश्टी आजाएगा अगे इस्टी पताई होगे आपको अपने पार्ट पहले पार्ट विवराव वसको ठीके फिर जो भी पिसके लिए पिन कोड़ होगा वह प्रिकोड हम्या पर आपको डाल सकते हो ख्लियर अच्छेज लिए अच्छीज के लिए करता हूं हाट पक कीज़ाब पार्टनर रो सकते हैं तो इसकी समी क्या होगा अब हर एक ड्रेक्टर को एड करोगे ए तो हर एक जब्सम ऐसे मड़ मानुको ऑड कर रहा हूं तो इसबní की के ठिक है अगर Mr. A authorized signatory है company के अंदर तो असको yes B करोगे ठिक है तो क्या होगा फिर मैं सको add new करोगा ठिक है फिर Mr. B को add करोगा से नहीं सी तरिके से ठिक है फिर जाए जब बी की photo आ जेगी आपे और अगर B authorized signatory है बागे टाइमबेस को लो रखते हो गए तो अब बागे सबक्ति अच्वाट अब है तो है अगा आशुप करता हो फोटो को है तो आइब अब कुछ बात है उतलता हुआ को मैं फोटो अप्लोड करने से पहले इसका ध्यान रखना वो यह कि फोटो जो है आपके JPEG format में होनी चाहिए और 100KB की होनी चाहिए तो इसका पड़ा ध्यान रखना पड़ेगा अगर साइज ज्यादा है तो नहीं अप्लोड होगी मैक्सिम साइज है 100KB और JPEG format में अच्छे PDF format नहीं चलेगा scan copy नहीं चलेगा अगर scan भी है तो JPEG फाइल में ही फ्रमाट में चीए ठीक है तो इसको जहां में रखते वे हम उसको upload करते हैं ठीक है यह upload हो गया ऑफ्राइस सिकनेटरी मैंने पताया कि जो भी होगा स्वाइस कर कि ठीक है तो मैं आपके क्या करेंगा सेवर्ट कॉंटीनिय करूंगा तो देखो अठाइस सारे शीजे आटो फिल है हमें कुछी फिल निकरना अपने खाली व्यू करना है फोटो माने प्रोड और लिए वह चुकी है ठीक है आपके आपने खाली स्पर टिक करना होता है प्र अगर कोई आपके कमपणी में जो आपके कमपणी को रीपेजंट करता है तो आप अपने जगह किसी और बंदे को बोलते हो कि मिश्टर वी जो है हमारी कमपणी का उथरेज्ट करना होगा या कूछ रिए आपसे दिपार्टमेंट क्या कि यू है अगर है तो को इस्यों नह अगर कोई अधर बंदा है तो अधर पर क्लिक करके आप उसका नाम उसका मिडल नेम लास्ट नेम उसकी डैजिगनेशन कि वह इस कंपनी के इंदर किस पोस्ट पे है अधर में आप्शन जो भी है उसका मुइल नंबर एन इमेल आइडी साथ में पर्मानेट पैन नंबर ये तो यह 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 करके उसके इंदर आजाएगी सारी जोसको से वाप रहां पे नहीं है आप रहां देना जी ठीक है ओके तो से वेंड कंटिनू करके हम आगे मूफ करते हैं यहां पिकाएगा प्रिंसिपल प्लेस ओ बिजनस जीज तो जो भी आपकी ओफिसका एड्रस होगा त अधिक है अधिक है विद्सिपल यह अधिस पूछ ओगए और जो भी होगा उसको डालके हाँ पे आप पिक कर सकते हो जो सब्सक्राइब कर हो इसे एक अधिक हैं संफार्मा फ्रिंस मेर्ण जोब यह निवास ही interesट अधिक तो में किलिदिंग फिल्डिंग नाम है डिक अठी सबस्क्त होते हैं यह पर लो सबस्क्क करने अब ब Organisuses कटें आ नहीता सबस्क्क है वैं तो अभडी parents नहीं था जो भी सकते हो ठीक एंगा पैसलो रही है पेनिया से नहीं अनुझाए ऐन देखा हो धीक्षा है और यह शेयीत 1 hahaha अच्छा अब क्या कूछ रहा है वो लाटिटीट और लॉंगिटूड पहले बहुत यह कंबल स्री नहीं नहीं तो यह ब्लैक्ट छोड़ सकते हो प्यादा कारण तो यह ब्लैक्ट छोड़ने का ठीक है दूसरा कारण का इसका मतलब क्या होता है इसके अपने घर के पेपर दे अब आपके पास इंफोर्मिशन है इसकी पेपर में आपके पास है लिखावा तो आपके डाल सकते हो अदर्वाइस आप इसको स्किप भी कर सकते हो अच्छा ना आप यहां पूछ रहा है नेचर और पोजिशन और मितलब कि जो बिल्डिंग है जहां पे आप काम कर रहे हो वह कैसे है आपका consent पे है least पे है own है rented है shared है यह अदर से अगर आप पर हो तो आपके करोगे आप शेरिंग में कर लोगे अपने पर आपके अपने बिल्डिंग हो ठीक है यह जो भी option होगा rented करके अब हैं डॉक्मेंट्स आपके पर प्रूड करने होगे अगर रेंड पर हो तो भूसता का आपने बिल्डिविल हो ठीक है ownership का डॉक्मेंट्स हो ठीक है यह जो भी हो ठीक है पर प्रपटिकर टेक्स पर करते हो तो उसके रिसेप्ट होगी तो यह सब ले सकते हो ठीक है तो जो भी क्लाइंट है आपका उससे पुछोगे आप की सा इन्वाइड को प्र क्योंदीच करके अपने से इंपलोड करना होगा इंठ स्ब्राइब कर देना हो जासे इनवाख जिए रहा है साइस का बड़ा है फोमें को छोटा सेजीट करना पदेगा है तो कि यह उनुद्थ पर मैइँ होना ची और जी पेजी फोटारी ऐस थो तो पर मैट लियो थी सान जिपेजी फाई अपूर्ट कर देले है तो जूब कर देले हैं। प्रेस्टीकों भी द्रफॉट कर दिया प्रेड कर देल, फॉल कॉन दिखे एंक ग्राइए। प्रेस के लिए नमेरे प्रेस्ट कहते है। करने हो थिक करने होगे कि अब पूछाई है इसको फाइनली करने वाले की कि अब कॉछेगी अपसे क्या बढ़ाया बिजनस का इडर्स तो यह आपका ठीक है ओके मग पता लगे हाँ प्रोर्प्रोक्रीटर का पता है यह है यह प्यक्सक्राइब आप कोई वेहांस खो लोगे फैक्टरी है लेजिंग बिज्टेस है रिटेल का काम है वर्कॉंट्राइक आपके पास कोई अप्यूट कर रहे हो सेल अफिस का है वेहांस एक्सपोर्ट हो सब्लाइर और सर्विस्ट हो क्या हो इसके लिए टीक है तो इन विसे जो भी आप काम क तो दिखान से इसका अगला पार्ट वह किसका है एडिशनल प्लेस विजनस का वह एक्टिवेट हुजाएगा यहाँ पर इसका एड्रस देना कंपसरी है ठीक है तो ध्यान रखो कि अगर मालो मेरी कंपणी रोईनी के अंदर भी है और एक सेम साकेत के अंदर भी है सेम सेट के अगर तो मुझे उसका अभी एड्रस देना पड़ेगा ठीक है और अगर नहीं है तो उसको नो रहां तो ठीक है अगर वाइस सेवर्ट कंट्यूनी करोगे अगर आगे अगर आपर यह सकते तो यह आप्शन भी खुजाता और यह भी एड्रस दिना बस कि जो भी एड्रस है अगर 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 आप यहां पर आगे अगर आप करने के बाद आपके सामने ऑप्शन आ गया किस बूट्स में या किस सर्विस में डिल करोगे तो यहां से आपको मालू आपकी पास कोई कंपणी है आपकी यहां कि पिद्विस के अपकी डिल करते हों कोई आपकी दुपान है जैसे पतनजली हो गया वो लाकौँ समय बेचता है तो उसको सारे आटकी एड्री करने के अंदर आप कोई भी टॉप के पांस चुम्योंटी याप कोई पांस सर्वेस पिक का सकते हो तो जो भी है यहां पर सिंपले अपनी सर्विस के नाम लिख हो गया लट से मैं लेगता हूं कोचिंग ठीक है अधिक है यहां लिखा आ गया गया कमर्शियल ट्रेनिंग एंड पुचिंग सर्विसेश और साथ में सका और भी आ गया एसे सी पूर बोलते हैं अगरे बूट सुथ होता तो उसके लिए हमारा एचसे इस इन पूर्ट और सर्विस के लिए एसे सी कोड बोलते है ठीक है अगो तो जितने भी विश्का लावर सर्विस होंगे अपर डाइक पर हो गें ठीक है जो भी लिख हो गया वोट्स आजाएंगे आपका बस बास अपका कंसलर्देंसिका पिजस्ट भी एए ट्रिकए और रहर कर दो तोपध प्लमिञें है यह टॉप इंगे कंपनी है जो इस्ते शरी सराइससे करती ऐसे एक ऐसा क्लाइन बिला जो बोलता है वाल पास भी है तो आप बोट सर्विस दोनों पिक्कर सेथे हो जैसे मालोग मैं आपके कुछ डालता हूं आयरन का अब मालों डिल करते हो अंडरा धॉस्टर अइस्ट पिक किया अपने उसका एससे कोड भी आ गया ठीक है तो इस तरिके से आप अगर आप दोनों डिल करते हो दोनों पिक कर से जब्लेट करना है डिल दोबर आड लाइड करता हूं ओके ना आगे मुव करता हूं हमने गोड्स प्रविस्ट भी अभी है पिस्टाइक कर दी इसका लूब करते हैं आगे तीक अब आप बनाओ किसके वार में बैंक अकाउंट के वार में तो टूटल नम्रो बैंक कांट मैंटेंड कितना बैंक और वो दालो साथ में अपके अपके अग्रो एड यू करो टिक अश्वाव लि अब कर लोगे अपना क्लाइंट का देखें टीकिक आएसी कोड है तो लाट से हम कुछ प्रेक्टिस के लिए कुछ भी आए विसे एक सीपोड कर लेता है किसी बैंक का बकी जब एक्ट्स लेखिल करोगे न शको तो एक्कुरिट आए फ्सी कोड सबको सेम पिक करना होगा कर लिए एक पिक कर लिए ऐसी कोड बगे सारी इंफॉम्शन कहा मिल जाएगा को चेक्ट्बूप मिल जाएगी ठीक हो जाता है क्या है क्लाइंट का कैंसल चेक होता है ठीक है तो यहांसे हम अप्रोट कर सकते हैं तो उसमें सारी बाते लिखिए होंगी क्या आपका एसी सब्सक्राइब कर लिए अब जो भी आपने स्कैन क्या होगा उसको पिक कर लेना टिक मैंसे प्रेक्टिस क्या को चीजब अप्रोट कर के जब अप्रोट होगे ठीक है तेन से इवंट कर दिन्यूंग यादे बाते साजिक लिए ओके याद रिखना मैं फोटो जो पिक कर हो अब इस पर्माट को सिंपली मैं आता है क्या बोलूगा इसको आप यहापे सेवंट क्लिक कर दो बेना देखे यह तो मैं बतारा हूं में टिक क्योंकि हमाए कंबल से लिए कुछ भी नहीं है ठीक है अच्छा दूसरा सब क्या है पार्ट इसमें लिखा क्या है देखो इस लगती होगी उस स्टेट के लिए करना है क्लाइं उन्वाले स्टेट्स पे है तो इन्फोमिशन दो क्या था कुछ बारे में चाहो तो गूगल भी कर सकते हैं यहां देखो मैं यहां पर ग्या गूगल यह पीडिया उन्हाइप दाल दिया प्रुटिया प्रुटिया पर इसकार में हासे पढलो वेकी पडिया पीजिए क्लिखाव आ रहा प्रोफिशनल टैक्स तरू जूम कर तो दिख रहा कोई अची ओके प्रॉफेशनल टैक्स भाई आट्स यहा और शेट पर अप्लिकेबल नहीं होता जिस इस स्टेट की कॉर्मेट बोलती है महीं पर अप्लिकेबल होगा साथ में एन्योन अर्लिंग इंकम फ्रॉम सेलरी और एनी प्रैक्टिसिंग और अप्रोफिशन सच चार्ट अकॉंटेंट कंपनी सेट्री लॉयर डॉक्तर इस प्र प्रोफिशनल बंदे इस बोलते हैं ठिकेब आर्ट रखैट टू पेख प्रोफिशनल टैक्सिग है उनको पेए करना पर दाख ट्रटाइक्सिवाला इस प्रॉफेशनल टैक्सिटीग इट्टिकेबल इस टेट्ट इप्रेंट रेट्स एंड मैंध लिट्स तूग और तो यह बिसके लिए उस्टेट्स के लिए था तो अगर इन इसके अंदर भी इसका नंबर होगा प्रफिस्नल टैस का तो देना है वरना क्या करना है ब्लैंक चोड़ना अपने इसको ठीक है और आप तो कंबसरी वैसे रहा भी नी माइग्रेशन खतम हो चुकी है तो इसको ब्लैंक चोड़ दो बिसके लिए गवर्मेंट हमारी ना बहुत ज्याद बेजी है तो फॉर्म का अप्लेटी नहीं कर पा रहे हैं यह फॉर्म जब् सब्सक्राइब कर देखना पड़ेगा तो लास्ट पाट हमारे फॉर्म का तो क्या होगा स्में आपका वेरिफिकेशन है अपने देखा भी होगा अगर आप आपनी सीवी ब्लाते हो ना तो हाँ भी लिखते हो आई हेर्बाइब देक्लियर दार्ट वट इस ट्रू एंड कर अब लिखा पड़ ले रास को अब आपको एक करना ही पड़ेगा ठीक है अब अपके तरिका अथ्रा सिक्नेटरी पिक करो उसका प्लेस्पिक करो जान से आप अब आरिक आई कर देखो बेसिकले इसको ठीक है डिट आप आटमाटिक पिल हो जाएगी इसके अदर अब बात अब डेश्व से ने चेर ठीक है तो एक मैंटाय फॉर्माट में साइन होता है उसको पैंटाय को लगाया आपने और साइंसे को प्रूफ कर दिये हैं इन केसे कंपणी बागी हर केसे लिए अब आप ओड़ी बिट रूभी इसको वरिखाई कर सकते हो ठीक है तो अगर सब्सक्राइब करेंगे इसको तो यहां पर क्या होगा आपके फोन पर ठीक है या मेल पर उसके आपके पास्वाट आएगा पूटीपी आएगा वाजो टीपी डालो दो चक्रों आया कुई आया बताऊ क्या व्याओ टीप्या शेक्स डेबल जैवन ट्री एफ वी इस बीफ विटान ठीक है तो डानने के बाद दुश्टों आप यह वैलिट नहीं करना तुछ तो यह वह समेंट हो जागा वह मारा तो यह वह वह से प्सेस्ट आपका ठीक अपने किसी भी क्लाइंट क्या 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 होता है तो इससे ऊपर कुछ भी नहीं आ है इसके लाबा क्या होता है के सबस्क्राइब को Jake Але थो इसके दिए कुछ भी क्वेरी है की डाव्ट्स या ठीक है को एसा मेलिगा जिनका समझनी पालе कि अप लहाए कैसे करें तो आप कमेंट्वक्स में डाल दो कर तो मैं डालता हूं यहां पे दिसमें वाट्सप नंबर आपको जो भी कोई क्वैरी आ रिया रिशिशन तो आप सिंपली मुझे अप्डेट करो मैं इसका रिप्लाई कर तूम ठीक है या फिर आप मुझे मेल कर सकते हो ठीक है बिसके लिहां मेरी मेंशन भी है आप यह पिक या है बाक यह प्रपस लिए अठीक है तो यह इस पूंट नहीं में आपय्टिकल्ट करने का लेका और हम इसको सम्वेट ने करते हैं यह सब्सक्राई करते हैं यह वीडियू में ब्सक्लिए प्रपस के लिए था ठीक है यह बूखे दिस आल बौद ड़ ऑर गैस को था